वेलकम बेग नाजीन देशतगर्दी स्कूल, कॉलेजिज, यूनिवर्सिटी समेत दीगर तालीमी इदारों तक क्यों फैल दी जा रही है इसके इलावा वो फॉरेंट स्टडीज के लिए जाते हैं, वो ही हमारे गुम्रान बन जाते हैं, फिर वो अपने बच्चों को ही प्रमोर्ट करते हैं, जिसकी वज़से तपकाती नजाम की वज़से से जो हमारे जो तालिविल्म है, वो जिनी तुर पर मुंतश्यर होग तो आप इसको यू समझने के अगर एक बच्चा यूनुवस्टिक से MSC करके निकलता है, या एंजिर्निंग करके निकलता है, लेकिन वो माली तोर पर इस काबिल नहीं के वो रिशुर दे कर जो हमारे जोब आसे जाते हैं, तो उस सुरत में क्या होता है, वो इन्तकामी हो जात कोई हमारी कैलकुरेशन नहीं है, कितने लोग हमारे MBA निकलते हैं, कितने लोग मास्टर डिग्री निकलते हैं, कितने लोग निकलते हैं, कितने लोग इंजिनियर्स निकलते हैं, कितने डॉक्टर्स हैं, जब उनको जॉब्स नहीं मिलती हैं, फिर प्राइविट सेक्टर्स जो ऐसे लोग हैं जो इनका ब्रेनड़ वाश करते हैं और ब्रेनट़ वाश करके कहते हैं कआप पिस के खलाफ है और जब जहाद के लिए निकलते हैं तो फिर वह जहाद, जो ए, उसमें उनियां तराफ हैं क्यों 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 हुआँ की करें रहएं हम जिनी तो पर उनको मफ्रूज कर रहे हैं कि बुन्यादी एक रिजन है इसके लवगा क्रॉप्शन बहुत ज्यादा है चोटा सा आपने काम करवान है किसी भी जगह जाते हैं तो वहां पर वो पैसे के बगार आपका काम लिए जाते हैं कहीं किसी बेदार में चले जाते हैं तो आप फूरी तो पर आपका काम जोना असानी के साथ लिए इसी तरह हमारे तालीमी नजाम में बचों को नमबर देए जाते हैं पैसे लेकर तो उससे क्या होता है कि जो पढ़ने वाला बच्चा वो जिजनी इंतिशार का शिकार हो जाता है तो देखता है इतनी जितने हमारे जो टॉप लेवल्स के जो लोग होते हैं वो लोगों की सफारिश करते हैं जब किसी बड़े आदमी की सफारिश आजए थे तो गरीब आदमी के बच्चे को जाकला नहीं को तालीमी इदारों में इस किसम के प्रोग्राम का होना बहुत ही खुशाइंग बात है क्यूंकि इससे स्टूरंट्स की मालूमात में इजाफा होता है और ट्रेनिंग हासल करने के बाद उनके दिलों में देशतगर्दों का खौफ भी कम होता है इन स्टूरंट्स को चुक सकते हैं आप चुक जाएं और अब्सर्व करें और देखें खुद फैसला करें एक्वेट करना है कि चुक में अब वो जब मुबाइल पर बात करेगा तो हमें एक खबर दे सकता है कि इस किसम का देश्ट गर दे उसने ये कपड़े पहने उसके हाद में हतियार ये और कि इदर हैं तो हम प्रिपेर हो कि आएंगे ज्यादा है यहां और अच्छे होने चाहिए यहां पर आर्मी बहुत से लोगा इन्हों नहीं हमें थोड़ा सा एड़ करकी दिखाया हमें काफी पता चला उससे और हमें काफी यानि हमें फाइदा हुआ है हम चाएंगे कि छोड इसके बारे में बताया और मैं चाहती हो कि यह उन्हें पता होना चाहिए कि यह गैसे सवाली केटिया जोड़ी है और इन चीजों से क्या काम कर सकते हैं और यह बहुत ही कोई मज़े की चीजे यहां पर हम अपरी प्रोटेक्ट कर सकते हैं और लड़किया यहां कर सकते हैं इसकी वज़े से हमें सबसे जादा ये हुआ है कि हम लोग जो है किस तरीके से इन वेपन को जो जो यह वो फेस किया सकता है क्योंकि वह फाइसे नुट थैंक यू कि हमारी उनिवर्स्टी में आया हमाई गल्स को तरीके साभए क्योंकि लड़किया ऐसी सिचुईशन में बहुत जल्दी दर जाती हैं खौफ जदा हो जाती है और बहुत जदा प्रॉब्लम फेस कर देती हैं तो इस वद जैसे कि अगर हमें वेपन की अवेड़नेस होगी तो हम खुद को और अपने फ्रेंट्स को जए वो सिक्योर कर सकेंगे और हम जए कोई किसी की सिचुईशन से बच सके और खुद को जो सेफ कर से ऐसे प्रोग्राम होने चाहिए और यह एंडिफेंस टाइप जो होने चाहिए जिसना भी APS के अंदर हुआ चार सदर यूनिवर्स्टी के अंदर हुआ तो भी तर्तनाख था और एक तरीक से यानि एक टॉशिं यानि जो होती है एक दव से दिल पल नहीं तो बहुत इस तरह नहीं मतलब के डिफेंस टाइप की होनी चाहिए ताकि हम लोग के जिसना भी पूरे सिन के अंदर सेके यूनिवर्स्टी ए वूमेंस के लिए तो जो है यानि यानि यूमेंस के अंदर थोड़ी अवर्णिस आनी चा ताकि हम लोग जो है अच्छे से जो है अपने आपको पर्टैक कर सके हम लोग अगर को हम लोग को कोई भी हासा होता है अचानक से तो हम लोग को पता हो कि हम लोग को अपनी सेव्टी कैसे करनी है हमारी फोज दुनिया की ताकत वर फोज है इतना जल्बा दुनिया की किसी के अंदर नहीं हम उसको इस कामों के लिए ना रखे हैं जिस मकसद के लिए को जाए उसको पूसी के लिए और यह सारी गुणादी वजाई है कि हमें मजबूर कर दिया है अपनी फोर्सिस को कि वह इनवाल्व होते हैं तो उनके ओपर कोई अटैक करता है तो वह भी तो अटै जानत को इस्तमाल करें तो आज दुन्या कि जल्द के अई हमें हम एंचोव कि बायक की कंटी समें कोई ली जाएगा इन्यां चोटी-चोटी कंटी आरिलेंड बोथ चोटी मिलियन नहीं आ हमारी तरह नहीं है हम अगर अगर अपना नजाम तालीम तब्दिल करने पुरा पाकस्तान तब्दिल हो इससे कंटीनियू रहना चाहिए एंची सी की ट्रेनिंग कॉलिजीज में करनी चाहिए हमें बुलाना चाहिए लॉइनफोर्सिंग के जो जो कॉलिफाइड लोग है वो आपके सामने कोई स्टूडेंट जाने को भी तयार नहीं है तो इसके कोई पैनिक नहीं क्रियेट किया और इनमें इतना कॉंपिडेंस आ गया इने पता है कि अब इनके लॉइनफोर्सिंग के लोग इनकी एल्प कर सकते यह बात ते है कि हमारे मुलके होनेहार बच्चे किस इसी दहशतगर्द से नहीं डरते उन्हें सिर्फ और सिर्फ आवेर्निस की जरूरत है यह बच्चे छोटे जरूर हैं मगर उनके होसले बहुत बुलंद है इसका अंदाजा आप उनकी बातें सुनकर लगा सकते हैं कि वो कितने बाहिमत और बहादूर है मेरा व्यू यह है क कि ज्यादा वो ज्यादा पावसले हमारे पास जो हत्यार है हमारा कलम है और हम लोग उससे डट के मुकाबला करेंगे दैशतगर्दी से हमें डरना नहीं चाहिए बहल कि हमें उसका डट के मुकाबला करना चाहिए क्योंकि हम मुस्तक्बिल के मेहमार हैं हम हैं तो पाकिस्त मैं वो ट्रेम हान करने का एक ऴॉच्छायों मैं सब्सक्राइब करना है अगर हम से ट्रेंश शुमार्म करना है, क्योंकि अध् ellaset गर्वाइब नधी कर सके ने मिल एकिसे हैं, नॉध नहीं ने मतोम हम चले जो देशतगर्दी मुल्क के अंदर बहुत जादा तेजी से डिपलॉप हो रही है उसे खतम करना चाहिए और मैं पाक फोज से रिक्रेस्ट करता हूं कि वह अपने जो स्कूलों के अंदर है वह स्कूर्टी को जादा सक कर दें जिसकी वज़ा से जो हमारे वालदेन हैं वह ब देशतगर्दी से हमें बिल्कुल भी नहीं डरना चाहिए क्योंकि हम इस मुस्तक्विल के मिमारों और अगर अगर कुछ उल्टा सिदा करेंगे या कोई ऐसा कदम उठाएंगे जिससे लोगों लोगों के दिल में डर पैदा हो तो हम डरने वालों में से नहीं है क्योंकि हम इस मुस्तक्विल का हम इस पाकिस्तान का में मारों इंशाला हम अपने पाकिस्तान को बहुत आगे लेकर चाहिए कि भी कोई अलाद है वह हमें अगर मारने से पहले यह सोच ने तो क्या पता यह देशितगर्दी खतम हुआ और जो एंसी सी के ट्रेइनिंग जो शुरू हु इस पाकिہ आगे किकाना में वह हमें ट्रेइनिंग जें के पेस्टान को सकते हैं और डाले हम इस्टानिकें प्रतियू करूं कर सकते हैं यूनिवर्सिटी में S.S.U. की जानिप से जो ट्रेनिंग का हितमाम किया गया वो बहुत ही खुशगवार तजर्बा साबित हुआ इस्टूरंट भी काफी पुर्जोश नजर आए वो ये ट्रेनिंग खुशी खुशी हासिल करते रहे क्या इस ट्रेनिंग का इतमाम S.S.U. ने खुद किया था या यूनिवर्सिटी की जानिप से S.S.U. को दर्खास दी गई थी दरसल हमारी यहां जो यहां पर मुक्तलिफ जो स्टूरंट्स हैं तहते पांजार से अजर अलगियां पड़ती हैं और वहर घर से और बहुत सारे मुक्तलिफ जबान से मुक्तलिफ शेरों से बोलती हैं अब मतब पढ़ने आती हैं यहां पर रहती हैं वो उन में कुछ लोग ऐसे हैं किसी का पुलिस से भी तालोग है उनके वालदेन का किसी का बहुत अच्छा रिस्पांस किया SSU ने कि हमें टाइम दिया मिलने के लिए और हम बड़ा मुतासर हुए SSU की इनुट को देख करके पाकिस्तान में इतना जदीद किसम की ट्रेनिंग और इतना कौलिफाइड उनका स्टाफ जो कि किसी भी तरीके से आर्मी से कम नहीं है और उ मतलब हमारे सिंद में और खासतार पर जैसे सिंद पुलिस के लिए एदास की बात है SSU सर्टिफिकेशन तो मतलब हमने अपरोच इस तरह थे किया था कि हमने एक रिक्वेस्ट की जिसके जवाब में उनने फॉरन नहीं इस बात की इंपॉर्टन्स को समझते वे हमें फॉरन बच्चों बुडों और औरतों को कतल करें या मसाजिद इमाम बारगाओं और तालीमी इदारों को देशतगर्दी का निशाना बना कर मासूम तालब इल्मों की जान लें उनका मकसद सिर्फ और सिर्फ मुल्क में देशत पहला कर गैर मुल्की एजंडों से भारी रखमे ब कर दो